दोस्तों, कौन सा वो हेयर रिमूवल क्रीम्स है मार्केट में जिससे आपको इरिटेशन, रेडनेस, कालापन नहीं होता है? पिछले वाले वीडियो में मैंने बात की थी इंटीमेट पार्ट्स का कालापन आप कैसे रिमूव कर सकते हैं और किन कारणों के वजह से आपको कालापन आता है इंटीमेट पार्ट्स पे, जिसमें मुख्य कारण था हेयर रिमूवल मेथड में प्रॉब्लम। कालापन हो सकता है प्राइवेट पार्ट्स पे, जो मुख्य कारण है वो है ये wrong usage of hair removal method. अगर आप खराब हेयर रिमूवल क्रीम्स इस्तेमाल करते हैं अपने प्राइवेट पार्ट्स के बालों को रिमूव करने के लिए तो आपके प्राइवेट पार्ट्स पे कालापन आ जाएगा। सही तरीका अगर आपको नहीं पता या फिर आपका हेयर रिमूवल क्रीम खराब है तो आ जाएगा। तो इसीलिए आज के वीडियो में मैं उन प्रोडक्ट्स के बारे में बात करूंगा जो आपके इंटीमेट पार्ट्स या फिर आपके बॉडी में कालापन नहीं देगा और अनवांटेड बालों को रिमूव भी करेगा। जो ब्रांड्स मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूं वो मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस पे बेस्ड आउट ऑफ है। मैंने सारे प्रोडक्ट्स को पिछले तीन चार साल से यूज़ कर रहा हूं और मेरा फीडबैक आपको यही है कि इन प्रोडक्ट्स को, इन hair removal creams and sprays को अगर आपने यूज़ किया, सही तरीके से यूज़ किया जैसे मैं बताऊंगा, तो आपके प्राइवेट पार्ट्स या फिर आपके बॉडी में कहीं पे कालापन नहीं आएगा। मैं कुछ और प्रोडक्ट्स के बारे में भी बात करूंगा जो प्रोडक्ट्स बहुत ख़राब हैं जिससे कालापन आ जाएगा, इसीलिए मैं उनको नहीं रिकमेंड करूंगा, उनका भी मैं एक लिस्ट आपको दूंगा। तो इस वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिएगा और अच्छा लगे वीडियो तो लाइक कर देना और चैनल में नए हो तो please guys do subscribe the channel. मेरा नाम Subhojit Bose है और मैं एक सर्टिफाइड स्किन केयर कंसल्टेंट हूँ, जहाँ मैं आपके स्किन इश्यूज़ को ठीक करने के लिए कंप्लीट रूटीन्स देता हूँ, मॉर्निंग एंड नाइट। आज का वीडियो थोड़ा सा अलग है। आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ safe hair removal brands which is available in the market. Number one से शुरुआत करता हूं जो मेरा पर्सनल फेवरेट है and I think almost all the videos of hair removal creams I have mentioned this that Nair hair removal cream and spray are the best in the entire market which I have tested. दोस्तों, ये जो नायर का ब्रांड है, नायर फॉर मेन, ये वाला जो बॉटल है ये बेस्ट है। क्या होता है ना कि कुछ कुछ हेयर रिमूवल क्रीम्स एक बार इस्तेमाल करने के बाद जब आप सेकंड टाइम यूज़ करते हैं तब उतना इम्पैक्टफुल नहीं रहता है, कहीं ना कहीं प्रोडक्ट ऑक्सीडाइज हो जाता है और उस तरह से आपको काम नहीं देता है जिस तरह से आपको पहली बार में लगा था। बट नायर के साथ ऐसा नहीं है। नायर एक इंटरनेशनल कंपनी है, इंडिया में इंपोर्ट होता है, इसीलिए प्राइस इसका थोड़ा सा हाई है, लेकिन the quality of ingredients used are very mild and very easily ये आपके बालों को रिमूव कर सकता है इंटीमेट पार्ट्स के भी। और कालापन बिल्कुल नहीं देगा। कुछ चीज़ों का ध्यान आपको रखना है। Hair Removal Cream से अगर आप अपने बालों को रिमूव कर रहे हैं तो प्लीज़ गाइस गीले प्राइवेट पार्ट्स पे Hair Removal Creams को ना लगाएं, बिल्कुल ड्राई पे लगाएं। और पाँच मिनट अगर लिखा हुआ है बॉटल में तो पाँच मिनट ही रखें। कोशिश कीजिएगा चार मिनट रखें अगर पाँच मिनट लिखा हुआ है। और उसके बाद रिमूव करें और उसके बाद तुरंत बाद धोने के बाद अच्छे से धो लीजिएगा, ठीक है। तुरंत बाद आपको लगाना है एक मॉइस्चराइजर और कम से कम तीन दिन तक आपको लगाते रहना है मॉइस्चराइजर ताकि वो जगह ड्राई बिल्कुल ना हो। तो इन चीज़ों का ध्यान रखिए, आपका कालापन कभी नहीं आएगा जहां पे आपने Hair Removal Cream use किया है ब्रांडेड वाला। तो number one is Nair. I will give links in the description. ये वाला बॉटल I don't know अभी मार्केट में अवेलेबल है या नहीं है। If not then I will give you some other options of Nair. Nair के ट्यूब्स आते हैं, नायर का क्रीम आता है, नायर का स्प्रे uh, आता है, बहुत कुछ आता है नायर का। But Nair is a very good brand if you are a beginner, if you want to use a safe hair removal cream, it is very good. Second is an Indian brand which is Urban Gabru's hair removal cream spray. दोस्तों ये प्रोडक्ट जब मैंने पहली बार यूज़ किया था आज से I think तीन साल पहले, तब इतना अच्छा नहीं लगा था मुझे because the packaging quality was not so good. मैंने वीडियो भी बनाया है इसके ऊपर, but now the product has improved a lot. Packaging बहुत सही हो गया है, the kind of ingredients they have used is also very premium and the experience has become very good. इसको मैंने अपने प्राइवेट पार्ट्स पे यूज़ किया है, बहुत अच्छा है, you can go for it. Urban Gabru बहुत रेडिली अवेलेबल है, नायर इतना रेडिली अवेलेबल नहीं है, plus Nair is expensive but Urban Gabru is very affordable. You can buy Urban Gabru to those people who have budgetary issues and also want a safe option. Urban Gabru is good. Third, Svish Hair Removal Spray. दोस्तों स्विश का बहुत ज़्यादा मार्केटिंग एंड प्रमोशन हुआ था एक टाइम पे, I think दो साल पहले, तब से मैं ट्राई कर रहा हूँ स्विश को and Swish has every time given me good results. बहुत माइल्ड है, बिल्कुल भी स्मेल नहीं करता है, इरिटेट नहीं करता है आपके स्किन को और सेफ टू एवरी स्किन है। Swish hair removal spray is a go to product if you have a a bit higher budget. Nair जैसा एक्सपेंसिव नहीं है बट अर्बन गबरू से एक्सपेंसिव है। अगर आपका है उतना बजट तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सेंसिटिव स्किन के लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा Swish. Five and the last one in this segment is Boldcare hair removal cream for intimate area. ये इंटीमेट एरिया के लिए स्पेसिफिक Hair Removal Cream है, बहुत माइल्ड है। Ranveer Singh is the brand ambassador and the products of Boldcare is really very nice. I have used lot of products of Boldcare and I have really really found that ये ब्रांड बहुत अच्छा है। आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं इसका इमेज और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा। ये प्रोडक्ट अगर आप बाई करते हैं तो आपका इंटीमेट एरिया ब्लैक नहीं पड़ेगा। हाँ, मॉइस्चराइजेशन करना पड़ेगा आपको ऑल the time. And ऐसा नहीं है कि आपने आज Hair Removal Cream लगाया और नेक्स्ट डे फिर लगाया, फिर थर्ड डे फिर लगाया, ऐसा नहीं।
आज लगाया, फिर जब बाल आ जाएंगे दो हफ्ते तीन हफ्ते बाद तब फिर लगाया। Don't repeat hair removal creams every week और एवरी टू डेज। लोग क्वेश्चन करते हैं कि भैया आज मैंने लगा लिया है Hair Removal Cream, बाल रिमूव हो गए हैं और मुझे डर है कि फिर से नहीं आ जाएंगे, इसलिए मैं बार बार लगाते रहता हूँ। अगर आप हफ्ते में चार पाँच दिन लगा रहे हैं Hair Removal Cream तो, तो वो जगह आपका काला पड़ ही जाएगा। तो इसीलिए प्लीज़ गाइस हफ्ते में नहीं लगाना, आज लगाया, दो हफ्ते बाद जब पूरे बाल आ जाएं उसके बाद फिर लगाइएगा, तब आपका इंटीमेट एरिया क्या, आपका कोई भी बॉडी पार्ट काला नहीं पड़ेगा due to hair removal creams और sprays. These is based on my personal experience. Again I am saying my personal experience, जो मेरा एक्सपीरियंस है, जो मेरा पढ़ाई है, जितने भी मैंने रिसर्च किया है उसमें मैंने यही पाया है कि Hair Removal Creams अगर आपने सही तरीके से लगाया, और आज के डेट में मार्केट में बहुत अच्छे Hair Removal Creams हैं, तो अगर यूज़ करते हैं तो आपका कालापन नहीं आएगा। बहुत बार मैं इंसिस्ट कर रहा हूँ बिकॉज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि कौन-कौन से Hair Removal Creams मार्केट में अवेलेबल हैं जो आपको नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। मेरा एक्सपीरियंस अच्छा नहीं था, कालापन दे सकता है। नंबर वन, नट जॉब का Hair Removal Cream बिल्कुल बेकार प्रोडक्ट लगा मुझे, बहुत स्मेल करता है, बहुत मार्केटिंग प्रमोशन कर रखा है उन्होंने, स्मार्ट, शार्क टैंक पे आ चुके हैं, लेकिन प्रोडक्ट बिल्कुल बेकार है, don't use it. Nut Job number one. Number second, Veet hair removal cream, बहुत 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 प्रमोशन करते हैं वो लोग, लेकिन product quality is very bad, I will not recommend it for any part of your body. Then you have Sirona. Sirona का intimate wash, I like it too much, but Sirona का hair removal cream I don't like it, please don't use it for any of your body part, it's, it's my personal experience. Then you have Fur, P Safe का Fur hair removal cream, I didn't had good experience with it, no, a no. तो ये थे कुछ प्रोडक्ट्स जो आपको बिल्कुल मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। और भी बहुत सारे hair removal creams and sprays आपको मिल जाएंगे मार्केट में। अगर आपको पूछना है तो कमेंट पे बता दीजिएगा उस ब्रांड का नाम, आपको मैं बता दूंगा कि आपको यूज़ करना चाहिए वो प्रोडक्ट या नहीं यूज़ करना चाहिए। ठीक, कुछ क्लैरिटी ज़रूर मिली होगी आज के वीडियो से। अगर मिली है तो प्लीज़ गाइज एक लाइक कर देना और कमेंट पे मुझे बताना कि आज का वीडियो कैसा लगा। मिलता हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए अपने स्किन का ध्यान रखिएगा, तो गुड क्वालिटी ब्रांड के साथ जाइएगा। और कोई भी क्वेश्चन है मन में ना, मुझे पूछ लिया करिए। कोई भी ब्रांड खरीदने से पहले आप मुझे पूछ लिया करिए कि भैया ये प्रोडक्ट अच्छा है, ये ब्रांड अच्छा है, because this is our body. I have always told कि please take care of your body, right. चलो मिलता हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो पे।